तो ये वीडियो काफ़ी रिसर्च करके बताई है, बनाई गई है, यानी कि बहुत सारे लोगों का दर्द, दुख कैसे कैसे लोगों के ऊपर बीतती है छोटी छोटी गलतियां करके, तो ये वीडियो उनके बेस पर बनाई गई है। तो हालांकि छोटी छोटी बातें हैं, पर यह है कि वो छोटी छोटी मिस्टेक्स दिक्कत दे देती हैं। तो ऐसी क्या गलतियाँ करते हैं शुरू। तो पहली गलती है कि भैया do not chat with strangers. आजकल क्या होता है, सोशल मीडिया का ज़माना है, आपको पता है, तो लोग चैट करते हैं Instagram पे, फॉलो रिक्वेस्ट वगैरह सारा कुछ। तो क्या होता है, बहुत सारे लोग बैठे पड़े हैं दुनिया भर के, लड़कियों को अप्रोच करते हैं, मैरिड हो अनमैरिड हो डजेंट मैटर, तो करते हैं। तो कभी कभी क्या होता है, उनकी जैसे आपस में बातचीत हो जाती है, तो हस्बैंड को पता चल जाता है, तो उस चीज़ को लेके वो डिस्प्यूट बना देते हैं, यानी कि छोटी बात को बड़ा बना देते हैं। तो ऐसे हैंड्स प्रूफ वाइफ का घर ख़राब हो जाता है, मतलब उससे समझ रहे हो, वो रिलेशन ख़राब हो जाते हैं। तो अगर आप ऐसी गलती कर रहे हो तो do not perform that type of mistake, तो मत करो भैया, चैट वैट मत करो किसी स्ट्रेंजर से, बिल्कुल भी मत करो, बिल्कुल भी ना ही अपने घर की बातें उनको बताओ। नेक्स्ट थिंग आती है कि do not tell about your past relationships. जी हाँ, अपने पुराने रिश्ते, अफेयर अफेयर शादी से पहले कुछ भी ना बताएं। होता है ना कभी कभी अपन प्यार में रहते हैं तो सब कुछ बता देते हैं, तो ऐसे ना बताएं। बहुत केसेस ऐसे देखे हमने कि रिलेशनशिप में, मतलब शादी में बता देते हैं, फिर बाद में वो दिक्कत करते हैं, फिर हस्बैंड साहब उन्हीं को लेके टॉर्चर करा जाता है एंड ब्ला ब्ला ब्ला, तो घर टूटने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो कभी भी आप ऐसी बातें ना बताएं, भले ही आपके साथ कुछ भी हुआ हो, do not tell about your past relationships, okay, that's it. तो नेक्स्ट गलती ये है कि कभी कभी क्या होता है कि हम कोई प्राइवेसी करके कोई फोल्डर बना लेते हैं अपने फ़ोन में। हम्म, आपने देखा होगा कि फोल्डर बना लेते हैं, उसमें अपनी पुरानी चीज़ें, चैट वैट बहुत चीज़ें रखते हैं ऐसे प्राइवेट, यानी कि वाइफ वाइफ को ही पता होता है, मतलब हस्बैंड वाइफ के अलावा, जैसे मान लो वाइफ का कुछ भी है, उसका एक्स है, मतलब उसके साथ अगर उसकी कोई पिक्स है, रिकॉर्डिंग है वगैरह वगैरह, तो उनको रख लेते हैं प्राइवेट फोल्डर में और प्राइवेट फोल्डर को मेंटेन कर लेते हैं अपने फ़ोन में। तो भैया ऐसी गलती मत करो, अपने फ़ोन में ये सब मत रखो, क्योंकि आजकल ऐसी ऐसी ऐप चल रही हैं, ऐप डाउनलोड करते ही वो सब कुछ शो हो जाता है। तो कभी आपके हस्बैंड ने वो ऐप हाथ लग गई और आपका फ़ोन में इंस्टॉल कर दी और तो आपका सारा चिट्ठा पट्टा सामने आ जाएगा। सो ये गलती भी बिल्कुल आप ना करें। तो नेक्स्ट गलती ये आती है कि कभी-कभी क्या होता है कि अपन जैसे वाइफ होती है ना, मतलब वाइफ होती है तो वो बिना बताए घर, यानी अपने ससुराल वालों को बताए कहीं भी चली जाती है। हम्म। अब ये वाला जो है वो सबके साथ नहीं है, ये बहुत केसेस में ऐसा होता है। हालांकि जो मॉडर्न सोसाइटी में रहते हैं उनको तो कोई इशू नहीं है, लेकिन जो थोड़ा वैसे रहते हैं ना, मतलब जिनके घर थोड़े कंजर्वेटिव वाले हैं, यानी जो छोटी सोच वाले हैं, जिनके घर में लिबरल लोग रहते हैं उनका तो कोई इशू नहीं है, लेकिन जो थोड़ा सा ना कंजर्वेटिव टाइप का, यानी बंधे हुए, जैसी सोच है वैसे ही चले आ रहे हैं सदियों से, तो उनमें क्या होता है कि जैसे बिना बताए घर से वाइफ चली जाती है ना किसी इंपॉर्टेंट काम के लिए भी, तो उसको भी भाई इशू बना देते हैं। तो अगर आपके घर वाले, आपको लगता है ना कि ससुराल वाले थोड़े बहुत ऐसे हैं, तो भाई बिना परमिशन के घर से मत जाया करो। ये मैं वाइफ के लिए बता रहा हूँ, बिल्कुल भी मत जाया करो, क्योंकि इशू बनेगा, फिर मुद्दा होगा, दिक्कत आपको होगी। तो क्यों ना उनको पहले ही सॉल्व कर लें। वो कहते हैं ना, prevention is better than cure, okay.
तो नेक्स्ट थिंग आती है कि जैसे मान लो कुछ भी डिस्प्यूट हुआ, छोटा मोटा कुछ भी हुआ, अब वाइफ क्या करती है कि भाई मैट्रिमोनियल हाउस छोड़ के चली जाती है, यानी कि ससुराल छोड़ के चली जाती है। होता है ना जैसे छोटी छोटी बातों पे चली जाती है। तो देखो यार, हमने ऐसे ऐसे केस देखे हैं कि छोटी छोटी बातों पे चली जाती है, फिर हस्बैंड ना लेने ही नहीं आता, उनको बोलता है भाई तू अपनी अकड़ ही दिखा, क्योंकि उस टाइम फिर बोलते हैं भाई जब तू खुद गई थी तो खुद आ। हस्बैंड अपनी अकड़ में रहता है भाई खुद आ, वाइफ ये रहती है कि भाई मेरे को कोई लेने आए। अब आप खुद सोचो कोई नई नवेली बहू है वो कैसे जा सकती है, मतलब समझ रहे हो, खुद कैसे चली जाएगी वो, उसको कोई लेने आएगा तभी तो वो जाएगी ना। तो वाइफ इस अकड़ में रहती है कि भाई वो मेरे को लेने आए, हस्बैंड साहब इस अकड़ में रहते हैं भाई जब वो खुद गई है तो खुद आए। तो ऐसे में क्या होता है, डिस्प्यूट लंबा चलता है और दिक्कत होती है रिलेशनशिप को। तो ये कुछ गलतियाँ थी, तो इनको आप मत दोहराओ अपनी लाइफ में। और ये वीडियो काफ़ी रिसर्च से बनी है, मतलब बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा हो चुका है, तो हमने सोचा भाई क्यों ना आने वाली जो होते हैं ना जिन्होंने शादी कर रखी है, जो नए नए कपल्स हैं, तो उनको पता चले ये सभी बातें। सो कहते हैं ना prevention is better than cure, तो प्रिवेंशन करो, इलाज से परहेज ही अच्छा। तो परहेज करो, इलाज की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। Okay, so I hope it is clear.